हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? Myself CA Abhishek Bansal, I am from Mumbai. I take inter का law and audit and final का audit, पहले लॉ था। कैसे आप लोग? तो आज जो मैं वीडियो लेकर आया हूँ आप सबके लिए है जो प्रोफेशनल एग्जाम दे रहे हैं, C A, C S, C M A, and हम सबकी एक दिक्कत होती है कि जहाँ पर कुछ लोगों को प्रैक्टिकल पसंद होता है, कुछ लोगों को थियोरी पसंद होती है, कुछ लोगों को प्रैक्टिकल का फोबिया होता है, कुछ लोगों को थियोरी का फोबिया होता है। अगर आप देखोगे ना, like people are getting very good marks in practical exam, like 70 marks, 80 marks. आप देखोगे रैंकर्स के भी देखोगे ना, बहुत शानदार है। पर जहां से वो बात आती है theory पेपर की, जहां पर हम बात करते हैं, अ, इंटर लेवल पे स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट हो गया, अ, लॉ हो गया, audit हो गया, फाइनल लेवल पे आपका audit हो गया, पहले तो लॉ भी था, तो वहां पर क्या होता है, लोगों को मार्क्स नहीं आते। तो नाउ मेरे को 12 साल हो गए पढ़ाते हुए, ठीक है। इतनी पूरी जर्नी में I take law and audit both at inter level and final level. तो थियोरी में मार्क्स कैसे आते हैं, तो उसका एक बहुत ही छोटा सा मस्त क्यूट सा स्ट्रैटेजी है जिसको अगर आप फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आपके मार्क्स इंप्रूव होंगे एंड आप कोर्स क्लियर कर दोगे। अगर आप इंटर लेवल पर हो तो आप फाइनल में पहुंच जाओगे, अगर आप फाइनल पर हो तो आप सीए बन जाओगे, या अगर आप कोई और कोर्स करो तो आपका वो भी क्लियर हो जाएगा। तो theory पेपर में क्या होता है, लोगों को दिक्कत, चीजें याद नहीं होती। और हम सब क्या करते हैं भैया, हम प्यार करते हैं मोदी जी से तो हम फॉलो करते हैं मोदी जी को, मन की बात। बट पेपर चेकर जो है ना, वो मन की बात पे विश्वास नहीं करता। नहीं, पेपर चेकर क्या करता है, उसके पास सजेस्टेड आता है। सजेस्टेड कहां से आता है, मॉड्यूल से आता है। तो आपको मॉड्यूल का जो कंटेंट है वो लिखना पड़ेगा। अब जब आप कंटेंट बनाओगे, हम क्या करते हैं, आपने जिस भी टीचर से कोचिंग ली होगी या अगर आप खुद पढ़ रहे होंगे, सेल्फ स्टडी कर रहे होंगे, कोई ऑथर की बुक ली होगी आपने, मॉड्यूल लिया होगा, तो आप क्या कर रहे हो, तो मजा आ रहा है, आहा मजा आ रहा है। तो क्या होता है, पहले बुक निकालते हैं, बुक में देखते हैं कितने पेजेस की बुक है, कितनी बुक वॉल्यूम से, आजकल तो वॉल्यूम का जमाना है, 1 वॉल्यूम, 2 वॉल्यूम, 3 वॉल्यूम। फिर उसमें क्या करते हैं अपन, इंडेक्स में जाते हैं, इंडेक्स में देखते हैं अपन सबसे छोटा चैप्टर, सबसे छोटा चैप्टर पढ़ने का है, उसमें जाते हैं, आंसर देखते हैं, लास्ट में जाके टाइम पास, अच्छा कितने पन्ने पढ़ने उसमें से, कितने पेज पढ़ने। अब बैठ के से रीड करते हो। जब अगर आप, आप टेबल डेस्क कुर्सी वुर्सी पे बैठ के पढ़ रहे हो तो ऐसे पढ़ेंगे, थोड़े टाइम बाद ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे। कुछ लोग बेड पे बैठते हैं, फिर बेड पे लेट जाते हैं। तो और अब तो क्या बारिश का सीजन आने वाला है, तो भाई साहब, भाई साहब मौसम देखते देखते अब क्या होता है, वो अपन पढ़ रहे पढ़ रहे पढ़ रहे, अचानक से डे ड्रीमिंग, छम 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 छम, घोड़े जैसी चाल हाथी जैसी तो धबक। बारिश में ऐसा पानी का खेलते रहते हैं, पत्ते अगर दिख गए, पत्ते में पानी आ गया, ऐसा ठक करके मारा होगा, कभी तो किया होगा जिंदगी सब टाइम पास। तो कहते हैं डे ड्रीमिंग हो जाती है। theory पेपर का एक ही तरीका है, द बेस्ट तरीका इज योर ओन हैंड रिटन नोट्स। आप जब भी एग्जाम देंगे पिछले एग्जाम से और जब theory paper होगा, अगर हम एग्जाम्पल लेते हैं लॉ का या audit का, तो हमारे पास जनरली एग्जाम के बीच में 1.5 डेज होता है। तो अगर आप इंटर स्टूडेंट हो, अगर आप ca final स्टूडेंट हो, ठीक है, क्योंकि मैं तो वही जो दो कोर्स पढ़ा रहा हूँ अभी, तो उन बच्चों से अगर मैं बात करूँ, अगर आप कोई और प्रोफेशनल कोर्स वाले भी सुन रहे हो, तो 1.5 डेज की जब वो छुट्टी होती है, हर सब्जेक्ट में मोटा माटी मान लीजिए 15 से 16 चैप्टर्स होते हैं। Effective you have 24 hours to study, तो you need to revise your content, you need to finish your content in that 24 hours. अब आपने अगर कभी इंटर के एग्जाम देख रहा फाइनल वाले हो तो, तो आपने देखा होगा जनरली सबका ये भी होता है सर कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ, सर पढ़ के पूरा नहीं हुआ। अरे पढ़ के कैसे हुआ, क्योंकि तुमने अपना नोट्स बनाए नहीं, तुम तो मॉड्यूल रीड करते गए। अब लोग क्या करते हैं, अंडरलाइन करते हैं, कलर कलर विच आजकल तो मार्केट में हाईलाइटर चल रहे हैं, फिर वो अलग अलग कलर के वो चीट्स नहीं आती, पोस्टिट, लाल कलर, ब्लू कलर, वो ना अलग अलग कलर के फ्लोरेसेंट कलर के जो आते हैं, पूरी रंग बिरंगी कर दी, होली खेल ली बुक के साथ, और कंटेंट कुछ याद नहीं है। मार्क्स जब आता है, अरे सर मैं पढ़ा तो पूरा था, सर मैंने पढ़ाई पूरी की थी, सर आई शपथ मम्मी कसम सर पूरा लिख कर आया था, पर मार्क्स कितने आए सर 36 का 36 पेज पूरा भरा था, मार्क्स कितना है, कमर जितना मार्क्स, 32, 34, 36, 38, कमर जितना मार्क्स आया। You need to make your hand written notes. अब वो कैसे बनेंगे, देखो अगर आप कोई भी ऑथर से खुद से भी पढ़ रहे हो, तो जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई भी एक चैप्टर लिया आपने, तो एक नोटबुक लीजिए, उस नोटबुक में खुद के खुद के एक नोट्स बनाइए, जितना उसको शॉर्ट कर सकते हो, या तो उसमें आप कीवर्ड्स डाल दीजिए कोई, ठीक है, कोई टीचर ने बताया होगा कोई कीवर्ड्स, कीवर्ड्स होगा। Number 3, you can make your own charts like diagrammatic presentation. तो एग्जाम में डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन बना नहीं सकते हम लोग, पर डायग्रामेटिक से क्या होता है, रिवाइज फटाफट हो जाएगा, और यहाँ पर क्या बनेगा आपका टाइम मिलेगा, because eventually you have to complete the course in 1.5 days. तो you need to make your own notes via keywords, via charts. And क्या होगा जब आप ट्रैवल कर रहे हो, जब आप ट्रैवल कर रहे हो, ठीक है, अगर कोई बच्चा आर्टिकलशिप जा रहा है, कोई अगर कहीं से एक प्लेस से दूसरी प्लेस जा रहा है, आप कॉलेज जा रहे हो, आप पब्लिक मोड का ट्रांस मोड यूज कर रहे हो, क्या करना चाहिए आपको, उसका पीडीएफ बना के, आजकल तो मोबाइल सबके पास होता ही है, ठीक है, उसकी फोटो खींच लीजिए, तो उसका एक पीडीएफ बना के revise. The maximum number of times you revise, the maximum number of times you revise, the closer you will be to your degree. क्योंकि हमारा दिक्कत क्या होता है सर, याद ही नहीं आ रहा। अरे याद कैसे है, क्योंकि जब तुमने याद ही नहीं किया है, याद आने के लिए याद करना पड़ेगा ना, हमें वो चतुर बनना पड़ेगा, थ्री इडियट्स वाला स्तन स्तन याद करना पड़ेगा। आधे लोग audit में क्यों फेल होते हैं, इसीलिए फेल होते हैं, क्यों सर कितनी रीडिंग करनी है, मैंने सर 4 रीडिंग कर ली। अरे रीड तो आप न्यूज़पेपर भी करते हो, आपको पता ही नहीं है। रीड तो आप न्यूज़पेपर करते हो ना, शाम तक याद नहीं रहता न्यूज़पेपर में क्या लिखा हुआ था, खाली फोटो दिखती है। तो फोटो क्या होगी भैया, खाली कीवर्ड्स और charts. You need to make PDF and revise maximum time. And देखो अगर आप सोचोगे मैं मार्केट में किसी का Telegram से, Instagram से, यूट्यूब से किसी और बच्चे के हैंड रिटन नोट्स डाउनलोड कर लूँ, बेटा ध्यान रखना एग्जाम ओरल नहीं है, वाइवा नहीं है, हैंड रिटन है। आपको पूरी दुनिया में खाली आपका खुद का हैंड राइटिंग ही पसंद आएगा।
खुद का हैंड राइटिंग है। तो थोड़ी सी मेहनत करो। अभी F R A F M अगर आप पढ़ रहे हो या अकाउंट्स पढ़ रहे हो, आप एफ एम पढ़ रहे हो, खुद के नोट्स बनाते हैं ना अपन, टीचर बुक लिख रहा होता है और टीचर बोर्ड पे लिखते हैं, बराबर स्क्रीन पे लिखते हैं, फिर आप उसको कॉपी करते हो, तो कैसे अपने को चीज़ें याद रह जाती है? रीज़न यही है क्योंकि आपने उसको लिखा है, खुद ने लिखा है, खुद ने समझ के लिखा है उस चीज़ को। टीचर ने सम कॉपी देखा किया, आपने उसको देखा, आपके दिमाग में छप गया सम, फिर आप वो खुद उसको सॉल्व कर रहे हो, तो फिर जब आप घर पे बैठ के प्रैक्टिस करो, आप खुद प्रैक्टिस कर रहे हो, तो आपने क्या किया, पहले देखा, फिर टीचर ने उसको किया, दो बार देखा, तीसरी बार आपने खुद ने लिखा, चौथी बार आपने खुद ने उसे प्रैक्टिस किया। एक बार को अगर एक ही चीज़ को आप चार बार कर लिए तो दिमाग में छप जाता है ना वो। इसीलिए लोगों को प्रैक्टिकल पसंद होता है, थियोरी नहीं पसंद होती। रीजन ये क्योंकि हमने तो रीड करा, टीचर ने कहानी समझा, अरे क्या मजा है सर, क्या कहानी बताई आपने, मजा आ गया, मजा आ गया। अरे पर उसमें से रेलेवेंट कंटेंट तो कम है ना, क्योंकि चार मार्क का ही आंसर आना है, पांच मार्क का ही आना है, छह मार्क का आना है, तो क्या होगा, hand written notes, hand written notes, your hand written notes, your keywords, your chart and make a PDF and revise. Chapter wise PDF बना लो, पूरी बुक कैरी नहीं करनी है, चैप्टर वाइज पीडीएफ बना लो, मोबाइल में रख लो, ठीक है। ऑफिस जाओ, ऑफिस का प्रिंट आउट निकाल के आपके डेस्क पर रख लीजिए, रोज रिवाइज कीजिए। बस में ट्रैवल करो, ट्रेन में ट्रैवल करो, बार बार रिकॉल कीजिए। अरे गाना भी तो सुनते ना, गाने के लिरिक्स ऐसे याद हो जाते। सेम वे एक ही चीज़ को अगर चार बार दोहराओगे ना भाई, दिमाग में बैठ जाएगा। यही तरीका है। अगर अच्छा लगा होगा वीडियो तो do comment and share with your friends. And कुछ और टॉपिक पे किसी को कुछ वीडियो चाहिए, कुछ गाइडेंस चाहिए, तो definitely you can message me on Instagram और ऑन Telegram और ऑन यूट्यूब कमेंट्स, ठीक है। अच्छा, अपनी जो वेबसाइट है वो है W W W dot let's learn India dot in, dot in है, ठीक है। एंड फ़ोन नंबर है eight four four eight four four eight nine one nine. तो देखो यही हैंड रिटन नोट्स के तरीके से रिजल्ट बहुत शानदार आया हुआ है। अगर मैं आपको रिजल्ट दिखाऊं, ठीक है, फाइनल वालों का, तो सी नंदिनी अग्रवाल ए आर वन जो यंगेस्ट चार्टर्ड अकाउंटेंट, सचिन अग्रवाल का भाई ए आर वन, दोनों मुझसे पढ़ चुके, इंटर भी फाइनल भी, ठीक है। रैंक हर अटेम्प्ट में आते हैं, हर अटेम्प्ट में रैंक आता है। एंड किसी से भी आप अगर किसी का यूट्यूब का कंटेंट देखोगे, किसी ने अगर वीडियो डाला है उस अटेम्प्ट का, ठीक है, सबसे यही देख जान के देखना, सबको यही पता होगा, सबने यही बोला है, hand written notes, your own notes, जितना आप खुद का नोट्स बनाओगे उतना आपके लिए बेनिफिट होगा, जितना आप खुद का नोट्स बनाओगे उतना आपके लिए बेनिफिट होगा। तो मैक्सिमम टाइम ध्यान रखना, मैक्सिमम टाइम बच्चों का सक्सेस इसीलिए आता है because it is the tried, tested and trusted method. तो अगर आपको भी रैंक लाना है, अच्छा मार्क्स लाना है क्या theory paper में, तो boss make your own hand written notes, ठीक है। किसी को कोई भी प्रोडक्ट चाहिए तो this is our website, तो go to classes, when you go to classes आपको वहाँ पर फाइनल के, आपको वहाँ पर इंटर के सारे प्रोडक्ट्स दिख जाएंगे वहाँ पर, ठीक है। जैसे CA final A F M हमारे यहाँ पर शुभम सर पढ़ाते हैं, आई टेक फाइनल का audit, this is exam oriented batch, books, सब सब आपको अपनी वेबसाइट में मिल जाएगी। CA final audit regular batch अगर आपका नवंबर चौबीस, मई पच्चीस, नवंबर पच्चीस है, super fast track for November twenty four है। एक और लाइव बैच आएगा जब जुलाई अगस्त के आसपास, ये रिकॉर्ड बैच है जो लेटेस्ट बैच हुआ हुआ है, ठीक है। We have launch self pace online, recording is on, पंद्रह बीस दिन में वो भी आउट हो जाएगी। तो आपको सब कुछ यहाँ मिलेगा, सब कुछ। दिस इज इंटर का प्रोडक्ट्स। तो ध्यान रखो बच्चा, मैक्सिमम टाइम आप मैक्सिमम टाइम सक्सेस पाना चाहते हो तो आपके खुद के नोट्स होने चाहिए, जैसे आप प्रैक्टिकल में बनाते हो वैसा थियरी में बनाइए, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आएगा तो do like, comment and subscribe to the channel and pass on to the maximum people. Okay, चलो बाय गाइस, टेक केयर।